हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वीडियो पर। दोस्तों आज हम लोग वृत्त से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। एक वृत्त की त्रिज्या 77 सेंटीमीटर है, वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। वृत्त की त्रिज्या का मतलब होता है सेंटर से वृत्त के किसी भी बिंदु को स्पर्श करने वाले रेखा को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। तो यही आपका वृत्त की त्रिज्या है। अब परिधि का मतलब होता है ये चारों तरफ जो लाइन दिख रहा है इसी को हम लोग परिधि कहते हैं। तो परिधि पूछ रहा है, तो वृत्त की परिधि, परिधि बराबर होता क्या है? तो वृत्त की परिधि बराबर होता है two pi r, two pi r, ये फार्मूला होता है दोस्तों। आर का वैल्यू दिया हुआ है, कह रहा है कि वृत्त की त्रिज्या जो है ना वो कितना है, 77 सेंटीमीटर है। तो आर का वैल्यू यहाँ पे दे दिया है, याद रखिएगा are is equal to 77 centimetre दिया हुआ है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू को रखिए, तो परिधि बराबर हम देखेंगे तो परिधि बराबर two pi r, two pi का वैल्यू हम जानते हैं क्या होता है, बाईस बट्टा सात वैल्यू रखेंगे, बाईस बट्टा सात और गुणे आर का वैल्यू कितना है, 77 है, ठीक है। सात से काट दीजिए, सात इक्यानवे सात, सात इक्यानवे सात, इसको काटिए, इसको मल्टीप्लाई कीजिए सॉरी, तो बाईस दूनी चौवालीस और चौवालीस में फिर ग्यारह से गुणा कर दीजिए, तो ग्यारह से गुणा करेंगे कितना आएगा, ग्यारह चौवालीस और ग्यारह चौवालीस और चार अड़तालीस, तो इतना सेंटीमीटर आपका क्या आ गया, वृत्त की परिधि आ गई। आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों। दोस्तों अगर मैं ऊपर वाला क्वेश्चन जो हमने बताया वो आपको समझ में आया है तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करके कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। अगला क्वेश्चन है, एक वृत्त का व्यास 42 सेंटीमीटर है, वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में कहा गया एक वृत्त का व्यास 42 सेंटीमीटर है, वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। व्यास किसको कहते हैं, तो सेंटर से होकर के जो एक रेखा जाए और वृत्त को दो बिंदुओं पर स्पर्श करे तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। व्यास को डी स्मॉल डी से डिनोट किया जाता है दोस्तों। अब डी कितना दिया हुआ है, तो डी दिया हुआ है हमारा 42 सेंटीमीटर। तो आइए हम सीधे सीधे डी पर ही आपका क्या निकाल करके देखते हैं, परिधि निकाल करके देखते हैं कि अगर मैं डी दिया रहेगा तो बिना आर के हम परिधि कैसे निकाल लेंगे। तो आइए देखते हैं। परिधि बराबर वृत्त की परिधि बराबर, अब फार्मूला कौन सा यूज कर लेंगे, अगर मैं व्यास दिया है तो, तो परिधि बराबर होता है पाई डी, पाई डी, इस फार्मूला का हम लोग यूज करेंगे। अब डी क्यों हमने लिखा है, तो आप जानते हैं कि आर का ये डी जो होता है दोगुना होता है, तो डी इज इक्वल टू होता है टू आर, इसमें टू पाई आर होता है तो टू आर है तो टू आर की जगह पे हमने डी का यूज कर लिया यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से आप सिंपली क्वेश्चन को मात्र सेकेंडों में लगा सकते हैं दोस्तों। तो परिधि बराबर आपका कितना आ जाएगा, तो परिधि बराबर पाई का वैल्यू तो आप जानते ही हैं बाईस बट्टा सात होता है।
और डी का वैल्यू कितना दिया है, बयालीस होता है। बाईस बट्टा सात भी होता है, तीन दशमलव एक चार भी होता है, लेकिन आपको यहाँ पे बाईस बट्टा सात ही रखना है। सात से काटेंगे, सात छः के बयालीस, छः का बाईस में मल्टीप्लाई कर दीजिए दोस्तों, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह और एक हासिल तेरह, इतना सेंटीमीटर जो होगा वृत्त की परिधि होगी। यह क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट करके दोस्तों जरूर बताइएगा। और आपको बताना है कि सेम इसी क्वेश्चन पे आधारित ये क्वेश्चन दिया गया है, एक वृत्त का व्यास छप्पन सेंटीमीटर है, वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। कमेंट करके दोस्तों जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में कहा गया है एक वृत्त की परिधि इतना है, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। वृत्त की परिधि दिया हुआ है, यानी कि परिधि बराबर कितना दिया हुआ है, परिधि, वृत्त की परिधि बराबर दिया हुआ है तीन सौ छियानवे। हम जानते हैं वृत्त की परिधि होता क्या है, तो टू पाई आर होता है या पाई डी भी होता है, लेकिन टू पाई आर, आर निकालना है तो आप टू पाई आर फार्मूला लिखिए, थ्री नाइन सिक्स, दो से काट दीजिए इसको सीधे सीधे, दो इकन्ने दो, दो नवा अठारह और दो अट्ठे सोलह, पाई का वैल्यू रखिए बाईस बट्टा सात अगुणे आर अब बराबर एक सौ अंठानवे। इसको आगे अगर मैं सालो हम करेंगे दोस्तों तो सात ऊपर जाएगा, बाईस नीचे आएगा, तो आर बराबर हमको कितना मिल जाएगा, तो एक सौ अंठानवे गुणे सात बट्टा बाईस, इतना ही तो मिलेगा ना। अब इसको काट दीजिए, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह इक्कने ग्यारह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, दो से काटिए दो नवा अट्ठारह, नौ बार में कटेगा अगुणे सात लिख लीजिए। तो आर बराबर दोस्तों आपको कितना मिल जाएगा, यहाँ पे नौ लिख दीजिएगा कि नौ बार में आपने इसको काटा है, नौ सते तिरसठ, यानी कि तिरसठ सेंटीमीटर इसका क्या है, तो इसकी त्रिज्या है। तो वृत्त की त्रिज्या आपको तिरसठ सेंटीमीटर आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे दिया है एक वृत्त की परिधि चौरासी सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। सेम ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, उसी के जैसा इसको भी लगाना है। कमेंट करके दोस्तों बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक वृत्त की त्रिज्या 35 सेंटीमीटर है, वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अभी तक हम लोग वृत्त की परिधि ज्ञात कर रहे थे, टाइप टू में हम लोग वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करने का प्रयास करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया गया है वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है वृत्त के क्षेत्रफल का। यहाँ पे आर दिया गया है, आर बराबर है आपका 35 सेंटीमीटर दिया हुआ है। हम क्या करेंगे ना, पाई का वैल्यू रखेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई का वैल्यू क्या होता है, तो दिया नहीं रहेगा तो आप बाईस बट्टा सात लिख सकते हैं, दिया रहेगा तो जो वैल्यू दिया रहेगा वही लिखेंगे। तो पाई का वैल्यू बाईस बट्टा सात रखेंगे, आर का वैल्यू क्या है, पैंतीस है, तो आर स्क्वायर है तो दो बार पैंतीस लिखेंगे, पैंतीस गुणे पैंतीस, ऐसे ही तो लिखेंगे ना। सात से अगर मैं काटेंगे तो ये पांच बार में कट जाएगा, सात पच्चे पैंतीस, पाँच का इस बाईस में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो बाईस पचा हम एक सौ दस होता है, अब मल्टीप्लाई पैंतीस, अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पैंतीस जीरो हम जीरो, पैंतीस करने पैंतीस तीन पैंतीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस, तो तीन हज़ार आठ सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका आ गया वृत्त का क्षेत्रफल। अब वृत्त का क्षेत्रफल किसको कहते हैं दोस्तों, तो ये वृत्त है, इसको साइड साइड को ये लाइन जो दिख रहा है तो इसको तो हम परिधि कहते थे। वृत्त का क्षेत्रफल का मतलब होता है इसका अंदर का ये जितना एरिया है ना, ये जितना भी एरिया है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्त का क्षेत्रफल बोलते हैं। दोस्तों सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा एक वृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है, इस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कमेंट करके बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वृत्ताकार खेद जिसकी त्रिज्या चौदह मीटर है बाहर से सटाकर तीन दशमलव पाँच मीटर चौड़ा रास्ता बनाना है, ये बाहर से सटा करके तीन दशमलव पाँच मीटर चौड़ा, तीन दशमलव पाँच मीटर चौड़ा रास्ता बनाना है। वृत्त की त्रिज्या क्या है, तो वृत्त की त्रिज्या है चौदह। अब ये अंदर से त्रिज्या है और जब रास्ता को शामिल कर लेंगे तो चौदह में तीन जोड़ देंगे, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह दशमलव पाँच हो जाएगा। बाहर से बनाना है तो सत्रह दशमलव पाँच। यहाँ पे अगर मैं देखेंगे ना तो कैपिटल आर यानी सिर्फ बाहर से जो त्रिज्या है वो है आपका सत्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, मीटर सॉरी मीटर दिया हुआ है, और अंदर से त्रिज्या जो है स्मॉल are कितना दिया हुआ है तो कह रहा है कि चौदह मीटर है। ठीक है, अब कह रहे हैं तो रास्ते का क्षेत्रफल है, तो रास्ते का क्षेत्रफल, रास्ते का क्षेत्रफल बराबर होता है pi capital R square minus small R square. ठीक है, तो जब भी वृत्त का क्षेत्रफल वृत्त दिया रहे और पूछे कि रास्ते बाहर से रास्ता है चाहे अंदर से रास्ता है, तो वो वलय जैसा बनता है, रिंग बनता है, उसका क्षेत्रफल हमको निकालना रहता है। तो अब हम लोग लिखेंगे रास्ते का क्षेत्रफल, तो रास्ते का क्षेत्रफल, तो आइए देखते हैं रास्ते का क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकालेंगे। पाई दिया हुआ है तो पाई का वैल्यू रख लीजिए बाईस बट्टा सात। आर का वैल्यू क्या है, तो आर का वैल्यू है सत्रह दशमलव पाँच स्क्वायर माइनस चौदह का स्क्वायर। अब चाहे तो आप इसका स्क्वायर करके सॉल्व कर लीजिए, चाहे फार्मूला में A square minus B square पे रख दीजिए। तो आइए इसको स्क्वायर करके ही सीधे सीधे हम लोग निकाल लेते हैं। तो बाईस बट्टा सात और सत्रह दशमलव पाँच का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, दोस्तों 17.5 का स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा आपका, मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, तीन सौ छः दशमलव दो पाँच। माइनस करना है चौदह का स्क्वायर तो एक सौ छियानवे इसमें से माइनस कर देंगे, यही तो करेंगे ना। अब हम देखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे बाईस बट्टा सात अगुणे, इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, माइनस करने पे आएगा एक सौ दस दशमलव दो पाँच। अब सात से काट दीजिए तो सात से काटेंगे तो ये पंद्रह दशमलव सात पाँच बार में कट जाएगा। बाईस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, तो तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो रास्ते का क्षेत्रफल कितना है, तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा ही ये नीचे वाला क्वेश्चन है। यदि किसी वृत्ताकार खेत जिसकी त्रिज्या 70 मीटर है, बाहर से सटाकर 7 मीटर चौड़ा रास्ता बनाना है तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कमेंट करके बताइएगा दोस्तों इसका आंसर क्या है। वीडियो लंबा हो रहा है, आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आपको समझ में आए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। अगर मैं वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों नए हैं तो आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरह के नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.